हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के वीडियो में। आज के वीडियो में बात करेंगे जैसे कि हमने यूपी टेट के लिए आपका CDP का सेक्शन स्टार्ट कर दिया था, और ध्यान रखिएगा ये जो CDP का सेक्शन है वो यूपी टेट के लिए ही जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही आपके एनवीएस के लिए भी इंपॉर्टेंट है, या फिर किसी भी प्रकार का कोई टेट एग्जाम होता है तो उसके लिए भी आपका ये क्या होता है, इंपॉर्टेंट होता है। तो आप वहां की तैयारी भी इससे कर सकते हो। ये स्पेशली ये नहीं कह सकते कि केवल यूपी टेट के लिए ही है। ओके, यूपी टेट के लिए जितना इंपॉर्टेंट है बाकी एग्जामों के लिए भी CDP का सेक्शन सेम ही होता है, उतना ही इंपॉर्टेंट है। तो उसी वीडियो में मैंने आपको कुछ लास्ट वीडियो में, यानी कि जब हमने सेशन स्टार्ट करा था, पहली वीडियो अपलोड कर रही थी मैंने आपको बाल विकास की, उसमें मैंने आपको पूरा का पूरा Syllabus विस्तारित रूप से बताया था कि कौन से सेक्शन से कितने नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आपने वीडियोस देखी होंगी तो आपको पता होगा, नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है मैंने आपको, पूरे के पूरे Syllabus के बारे में जानकारी चाहिए तो उस वीडियो को देखना ना भूलिएगा। ओके, तो उसी सीरीज को आगे करते हुए आइए कुछ आज उससे आगे वाले टॉपिक की बात करते हैं। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी information मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने आपसे पहली वीडियो में बात कर ली थी यूपी टेट का पाठ्यक्रम यानी कि Syllabus क्या है और इंपॉर्टेंट 15 चैप्टर आपको बताए थे, जिसमें से हमने पहला चैप्टर जो कि बाल विकास यानी कि विकास की अवधारणाएं क्या होती हैं, सिद्धांत क्या होते हैं, विकास के आयाम क्या होते हैं, विकास और वृद्धि में किस प्रकार का अंतर पाया जाता है, या बच्चे के व्यवहार की अवस्थाएं जो होती हैं वो किस प्रकार से विकसित होती है, बच्चे का व्यवहार किस प्रकार से हम उसका अध्ययन कर सकते हैं, इस प्रकार का मैंने पहला टॉपिक आपका स्टार्ट कर दिया था। तो पहला टॉपिक जो कि पूरा का पूरा एक नाम दे सकते हो बाल विकास, उसमें हम क्या-क्या पढ़ने वाले थे, तो हम उसमें मैंने आपको पांच इंपॉर्टेंट टॉपिक बताए थे, जिसमें से हमने पहला टॉपिक कंप्लीट कर लिया था वृद्धि और विकास का अंतर, यानी कि उसमें जो अंतर पाए जाते हैं उससे रिलेटेड आपके क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। जैसे कि मैंने आपसे पूछा था कि आपको केवल यूपी टेट के प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन चाहिए या फिर मिक्स टेट जैसे कि Bihar H TET, UP TET, R TET, C TET, इस चैप्टर से जिस रिलेटेड प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं वो सारे के सारे क्वेश्चन चाहिए। तो बच्चों ने काफी अच्छा रिस्पॉन्स दिखाते हुए कमेंट करते हुए कहा सर मिक्स ज्यादा कराइए, वो ज्यादा बेटर रहेगा, ज्यादा information मिलेगी, ज्यादा नॉलेज मिलेगी। तो जैसे ही आपका ये पांचों के पांचों टॉपिक खत्म हो जाते हैं पहले चैप्टर के, तो हम इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे कि कहां कहां कौन कौन से टेट में आपके पूछे गए थे इस चैप्टर से रिलेटेड, वो सारे क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे। ओके, तो आज हम अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे बाल विकास के सिद्धांत। तो ध्यान रखिएगा ये पांच टॉपिक है, आराम से पढ़ेंगे और अच्छे तरीके से समझाते हुए मैं आपको चलूंगा। पहला टॉपिक मैंने आपको पहली वीडियो में करवा दिया था, अगर आपने देखी होगी तो पता है, नहीं देखी तो आपको पता है, प्लेलिस्ट अगर से मैंने चैनल में अलग से बना रखी है वहां जाकर के देख सकते हो, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा वहां जाकर देख सकते हो। ओके, अब स्टार्ट करते हैं। चलिए सेकंड टॉपिक जो कि क्या है, बाल विकास के सिद्धांत।
तो आज हमारा फर्स्ट चैप्टर का सेकंड टॉपिक क्या है, विकास के सिद्धांत। तो ध्यान रखिएगा, विकास का जो सिद्धांत है, इंपॉर्टेंट 11 सिद्धांत दिए गए हैं, उनको हम अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। जैसे कि पहला क्या बोल रखा है, निरंतरता का सिद्धांत। मतलब आपका जो डेवलपमेंट होता है वो कैसा होता है, कॉन्टिन्यूअसली होता है, वो कभी भी रुकता नहीं है। विकास और वृद्धि में मैंने आपको इसका अंतर भी बताया था, लेकिन सिद्धांत है उसको अच्छी तरीके से समझेंगे। क्या बोल रखा है देखिए कि विकास यानी कि व्यक्ति का या बच्चे का निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, यह कभी रुकता नहीं है, मृत्यु तक चलता रहता है। तो जैसे एक बच्चा जन्म लेता है, जन्म के बाद लेने से ही वो क्या करने लग जाता है आपका, वो विकास की अवस्था में चलता रहता है, हर प्रकार की चीजें वो सीखता रहता है, वो कभी भी रुकती नहीं है, चाहे वो स्कूल हो, पर्यावरण हो, आपका परिवार हो, समाज हो, रोड हो, सड़क हो, किसी ना किसी प्रकार से हर किसी ना किसी चीज से सीखता रहेगा। फॉर एग्जाम्पल के रूप पर जैसे कि आपने देखा होगा, एक बच्चा है, आप देख सकते हो कि एक बच्चे की आप अलग-अलग समय पर तुलना कर सकते हो। जैसे कि एक बच्चा है छोटी उम्र में, जैसे कि पहली बार आप 3 साल में उसको प्ले स्कूल भेजते हो तो वो रोते रोता स्कूल जाता है, ओके। लेकिन वही बच्चा जब थोड़ा सा बड़ा होकर 5 वर्ष का हो जाता है या 6 वर्ष का हो जाता है और पहली क्लास में अपने लिए जाता है वो, तो वो हंसते हंसते जाता है। क्यों? क्योंकि बच्चे का जो 3 साल का और 5 साल का यानी कि 6 साल का जो गैप है, उस गैप में आप देख सकते हो पहले बच्चा रोके जा रहा था और फिर बाद में वो हंसता हंसता जा रहा है। तो ये क्या है, आपका एक विकास का निरंतर चलने वाली एक प्रक्रिया है। हमेशा बच्चा कुछ ना कुछ सीखता रहेगा। पहले वो इसलिए रो रहा था क्योंकि नई चीज थी, उसे पता नहीं था क्या करना है क्या नहीं करना। अब उस चीज से वो सीख चुका है, परिपक्व हो चुका है कि उसको नए दोस्त मिलेंगे, नई सीखने को मिलेगा, उसका विकास होगा। तो वो चलने वाली प्रक्रिया है, निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, इसलिए इसको कहा जाता है। ओके, सेकंड है आपका व्यक्तिगत का सिद्धांत, यानी कि जो बच्चे का वो आपका विकास होता है वो कैसा होता है, इंडिविजुअल होता है। क्यों? कि देखिए प्रत्येक बालक का विकास दूसरों से अलग होता है, अपने ढंग का होता है। क्योंकि बच्चा जो होता है वो क्या है, हर कोई बच्चा अपने आप में स्पेसिफिक है, अपने आप में एक अनमोल है। ये नहीं है कि एक बच्चा दूसरे की कार्बन कॉपी है। हर बच्चे की प्रवृत्ति अलग-अलग प्रकार की होती है, हर बच्चे की प्रकृति अलग-अलग प्रकार की देखी जाती है। फॉर एग्जाम्पल के रूप में आपने देखा कि एक छोटा बच्चा पहली बार 3 साल की स्कूल में अवस्था में प्ले स्कूल जाता है और कैसे जा रहा है, रोते रोते जा रहा है। और वहीं पर एक दूसरा बच्चा, वो भी उसी की उम्र का है, 3 साल का ही, लेकिन वो स्कूल जाने में क्या कर रहा है, वो हंसते हंसते जा रहा है। तो आप देख सकते हो एक बच्चा रोते हुए जा रहा है, एक बच्चा हंसते हुए जा रहा है। तो दोनों में किस प्रकार की प्रवृत्ति देखने को मिल रही है, भिन्न भिन्न देखने को मिल रही है। इसलिए कहा जाता है कि जो विकास होता है वो बच्चे के अंदर, एक के अंदर दूसरी तरीके से, दूसरे के अंदर दूसरी तरीके से, तीसरे के अंदर तीसरे तरीके से, यानी कि हर बच्चा एक दूसरे से भिन्न होता है। हर प्रकार के बच्चे में अलग प्रकार की विकास की प्रवृत्तियां देखी जाती हैं। ओके, तीसरा आपका परिमार्जिकता का सिद्धांत। अब ये थोड़ा सा शुद्ध हिंदी होगी ज्यादा, ये है क्या, तो ध्यान रखिएगा, विकास को सुधारा जा सकता है, बदला या रोका नहीं जा सकता। कहने का तात्पर्य आपका यहाँ पर ये है कि बच्चे को आपको सीखने के लिए, मतलब जो बच्चे का विकास हो रहा है दिन प्रतिदिन, वो समाज से, स्कूल से या आस पड़ोस से कुछ भी सीख रहा है, आप उसको सीखने से रोक नहीं सकते हो। यानी कि आप जो वो सीख रहा है उसको रोक नहीं सकते हो, उसको बदल नहीं सकते हो। बेशक आप उसको क्या कर सकते हो, केवल सुधार सकते हो। फॉर एग्जाम्पल के रूप में आपने देखा होगा एक खेत, खेत जो होता है वो दो प्रकार से देखे होंगे, एक हरा भरा खेत, एक बंजर खेत। तो वहां पर आपने देखा होगा जो एक माली है, वो माली के पूरी की पूरे के ऊपर, उसकी मेहनत के ऊपर निर्भर करता है कि वो बाग बगीचा, वो खेत जो है वो हरा भरा करना है या बंजर करना है। इसलिए कहा जाता है जो विकास है उसको सुधारा जा सकता है, मतलब हरा भरा कर सकते हैं, लेकिन उसको बदला या रोका नहीं जा सकता। ओके, तो इस बात को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका समान प्रतिरूप का सिद्धांत। यहाँ पर क्या होता है, तो बच्चे का विकास मानव की तरह ही होगा, चाहे वो किसी भी धर्म, देश या फिर जाति का हो। तो ध्यान रखिएगा, बच्चा चाहे वो आपका अफ्रीका का हो, यानी कि जो आपके ब्लैक इन, यानी कि थोड़ी सी स्किन की इनकी कैसी होती है, ब्लैक होती है, वहाँ का हो, इंडियन हो, अमेरिकन हो, कैसा भी बच्चा हो, दिखने में किसी प्रकार की उसकी चमड़ी का रंग कैसा भी हो, वो जो बच्चे का विकास होगा एक मानव की तरह ही होगा। फॉर एग्जाम्पल के रूप में एक बच्चा जो होता है, जन्म लेने के बाद वो अपने पहले बैठना सीखता है, फिर घुटनों के बल चलना सीखता है, फिर धीरे-धीरे खड़ा होना सीखता है, फिर चलना सीखता है। तो बच्चे का जो विकास होगा वो इसी क्रम में होगा। अब ये नहीं है कि कोई अमेरिकन बच्चा है तो डायरेक्ट खड़ा होकर चलने लग जाएगा, नहीं, वो बच्चा किसी भी धर्म का हो, किसी भी जाति का हो, किसी भी विशेष प्रावधान का हो, वो बच्चा जो विकास होगा उसका वो उसी मनुष्य की तरह ही होगा जैसे बाकी मनुष्य का होता है। ओके, नेक्स्ट है आपका सामान्य से विशिष्ट का सिद्धांत। यहां से क्वेश्चन भर भर के पूछे जाते हैं कि मानव का विकास किस प्रवृत्ति में होता है, तो ध्यान रखिएगा सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है। वैसे तो ये आपका रिवर्स है, उल्टा है, सामान्य से विशिष्ट। आपने विधियां पढ़ोगे तो विधियां में आपको एक देखने को मिलेगा आगमन विधि में विशिष्ट से सामान्य की ओर, और वो विधि सही मानी जाती है, लेकिन यहाँ पर उल्टा है, सामान्य से विशिष्ट की ओर। तो यहाँ से सामान्य से विशिष्ट की ओर का कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है, जो बच्चा होगा उसके लिए सामान्य क्या है, हाथ, फॉर एग्जांपल एक हाथ है, तो हाथ में बच्चा क्या करना सीखेगा, वो वो पहले उंगलियों का इस्तेमाल करना सीखेगा, फिर अपनी कलाइयों का इस्तेमाल करना सीखेगा, फिर अपनी कोहनियों का इस्तेमाल करना सीखेगा, फिर तीनों चीज को कंबाइन करके वो इस्तेमाल करना सीखेगा। सरल शब्दों में कहा जाए कि जो विकास होता है वो क्या होता है आपका, सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है। जैसे कि अभी आपको मैंने एक एग्जाम्पल दिया कि एक बच्चा है वो आपका कैसे होगा, वो पहले बैठना सीखेगा, फिर धीरे-धीरे घुटनों पर चलना सीखेगा और फिर खड़ा होकर चलना सीखेगा। तो वो क्या हो गया, पहले उसने क्या करा, बैठना सीखा, फिर घुटनों के बल से चलना सीखा, फिर आपका चलना सीखा उसने। तो पहले उसने सामान्य चीज करी, यानी कि जो सरल था, बैठना और घुटनों के बल चलना, और फिर जो विशिष्ट था यानी कि जो कठिन काम था, बैलेंस बनाकर खड़ा होना और फिर चलना, वो उसने बाद में सीखा। इसलिए जो बच्चे का विकास होता है वो कैसे होता है, सामान्य से विशिष्ट की ओर। इसको अच्छी तरीके से समझिए, पूछे जाते हैं यहाँ से क्वेश्चन भर भर के। ओके, नेक्स्ट है आपका परिनिर्भरता से आत्मनिर्भरता का सिद्धांत। इसमें क्या होता है, तो प्रारंभ में बालक दूसरों पर निर्भर होता है, धीरे-धीरे आत्मनिर्भर हो जाता है। तो देखा होगा आपने बच्चे को कि शुरू-शुरू में जो बच्चा होता है वो स्कूल भी किसके साथ जाता है, मम्मी पापा के साथ, या फिर स्कूल वालों के जाने के लिए क्या कर दिया जाता है, बच्चों की कैब लगा दी जाती है। लेकिन बच्चा धीरे-धीरे जैसे जैसे बड़ा होता है, या तो उसके घर वाले उसको जाने के लिए साइकिल दे देते हैं, या फिर वो अपने आप ही टुर के मतलब चल चल के आराम से अपने स्कूल चला जाता है। ओके, तो ये क्या होती है, पहले शुरू में बच्चा परिनिर्भर होता है दूसरों के ऊपर, धीरे-धीरे बच्चा क्या हो जाता है, आत्मनिर्भर हो जाता है, और धीरे-धीरे कॉलेज पास करके अपनी सैलरी से या फिर अपनी जॉब करके वो क्या होता है, अपनी सारी की सारी नीड वो खुद पूरी करने लगता है। इसलिए बच्चे का जो विकास होता है वो कैसा होता है, परिनिर्भरता से आत्मनिर्भरता की ओर होता है। नेक्स्ट है आपका अहम केंद्रिता से परम केंद्रिता की ओर। इसमें क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा, प्रारंभ में बच्चे अपने तक ही सीमित रहते हैं, लेकिन दिन प्रतिदिन वह दूसरों की भावनाओं को भी समझने लगते हैं। जैसे कि छोटे बच्चों को देखा होगा आपने, अगर वो किसी चीज के लिए जिद मचा देता है मतलब उसको वो चाहिए ही चाहिए। जैसे कि एक, एक कहावत है कि बच्चा अगर खिलौने के लिए जिद कर देता है तो उसको वो लाकर दे देना चाहिए, भले उसको बाद में समझ में आए कि वो टूटने के बाद खराब हो जाता है। ओके, इसलिए जो बच्चा होता है वो शुरू शुरू में क्या होता है, अहम केंद्रित होता है, मतलब बस अपने बारे में ही सोच रहा होता है, चाहे उसे कुछ भी चाहिए हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने देखा होगा कि आपके दो बेबीज हैं, तो उसमें से देखा होगा आपने एक छोटे वाले को ज्यादा प्रेयर कर लिया तो बड़ा वाला नाराज हो जाता है, ज्यादा बड़े वाले को कर लिया तो छोटे वाला नाराज हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसमें अहम केंद्रिता के ऊपर निर्भर करती है, वो अपने बारे में सोच रहा होता है, वो क्या होता है, सेल्फ होता है पहले में, शुरू में उस बच्चे को आप क्या कह सकते हो, जिद्दी कह सकते हो। लेकिन धीरे धीरे वो क्या होता है, परम केंद्रता की ओर जाने लगता है, मतलब वो दूसरों की भावनाओं को भी समझने लग जाता है कि वो भी जरूरी है, जितना मैं जरूरी हूं उतना वो भी जरूरी है। इसलिए बच्चा शुरू में परम अहम केंद्रित होता है और बाद में वो दूसरों की भावनाओं को समझने लग जाता है और परम केंद्रित की ओर, भावना की ओर विकसित होने लग जाती है उसकी। ओके, नेक्स्ट है आपका चक्रीय प्रगति का सिद्धांत। कल मैंने आपको बताया था जो विकास होता है वो कैसा होता है, आपका चक्रीय होता है, मतलब कभी धीमे गति से, कभी तेज गति से, कभी धीमी गति से, कभी तेज गति से। इसलिए शाब्दिक अर्थ में बोल सकते हो आप, विकास कभी मंद गति से कभी तेज गति से होता है, अर्थात विकास चक्रीय रूप में होता है, सरल रेखीय में नहीं होता। तो ध्यान रखिएगा, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि विकास किस प्रकार से होता है, मतलब विकास जो होता है वो कभी तीव्र गति से, कभी तेज गति से होता है, कभी धीमी गति से होता है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, स्पाइरल कहा जाता है, मतलब चक्रीय प्रकृति का सिद्धांत कहा जाता है। ध्यान रखिएगा इस चीज को। कई बार आपने देखा होगा कि कोई चीज आप जल्दी से सीख लेते हो, कभी-कभी आप धीरे सीख छोटी सी भी चीज सीखने में टाइम लगाते हो। तो क्या होता है, कभी आपका विकास तेज गति से चल रहा होता है, कभी धीमी गति से चल रहा होता है, वो इसी का ही सिद्धांत होता है। ओके, नेक्स्ट है आपका संचय एवं पुनर्वर्तित का सिद्धांत। इसमें क्या होता है, तो शाब्दिक अर्थ में इसमें विकास जुड़ता रहता है, गुण या अवगुण यदि हमारे अंदर है तो वह खत्म नहीं होता है, उनको पुनर्वर्तित होती रहती है। मतलब फॉर एग्जांपल आपने देखा कि आपने फॉर एग्जांपल किसी बुजुर्ग आदमी की कुत्ते के लिए हेल्प कर दी, ओके, तो वहां पर आपने देखा वो कुत्ता जो था वो उल्ट के आपको ही काट लेता है, वहां पर आपका एक्सपीरियंस कैसा हो गया, बुरा हो गया। तो आप अगली बार क्या सोचोगे कि मैं किसी की भी मदद नहीं करूंगा, चाहे कोई भी कितनी भी मुसीबत में आ रहा हो। लेकिन आपको जब भी, भी कोई मुसीबत में दिखेगा आप उसके हेल्प करने के लिए खुद ही आगे चले आओगे। क्यों? क्योंकि आपके अंदर प्रवृत्ति है, आपके अंदर वो गुण है कि दूसरों की मदद करना अच्छी बात है, वो गुण आपके अंदर है। तो अगर आपके अंदर कोई गुण या फिर कोई अवगुण है तो आप उसको कभी किसी चीज के लिए छोड़, इस समय के लिए छोड़ दोगे, लेकिन वो धीरे ना धीरे वो कहीं ना कहीं जाकर वो लौटकर दोबारा आएगी। इसलिए इसको क्या कहा जाता है, संचय एवं पुनर्वर्तित का सिद्धांत कहा जाता है। नेक्स्ट है आपका वंशानुक्रम एवं वातावरण की अनुक्रिया का सिद्धांत। ये क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डायरेक्टली क्वेश्चन यहां से पूछा जा चुका है कि विकास जो होता है वो किस चीज का परिनिर्भरता के ऊपर निर्भर होता है, किस चीज की अनुक्रिया का वो सिद्धांत है। तो ध्यान रखिएगा विकास जो होता है वो वंशानुक्रम और वातावरण यानी कि आपके माता पिता से मिले आपके गुण और आपके समाज के द्वारा मिले गए आपके गुण, वो दोनों का क्या होता है, गुणनफल का सिद्धांत होता है। मतलब एक दूसरे का वो मल्टीप्लिकेशन है, ना कि वो क्या होता है आपका योगफल का। डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा चुका है, विकास जो होता है वो वंशानुक्रम और वातावरण का किस चीज का सिद्धांत है। ऑप्शन में दे दिया जाएगा योगफल का, गुणनफल का, दोनों का या इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखिएगा वो किस चीज का आपका प्रतिफल है, वो गुणनफल का है। वो दोनों के दोनों क्या करते हैं आपको, वो सीखने के लिए नई नई सीमा आपको प्रदान करते हैं। जैसे कि वंशानुक्रम क्या है आपका विकास की सीमा प्रदान करता है। फॉर एग्जाम्पल कोई चीज आप सीखते हो तो सीखने में आपके वंशानुक्रम यानी कि आपके माता पिता के द्वारा आपको किस प्रकार की बुद्धि मिली है, क्योंकि हेरिडिटी से ही मिलती है हमें, तो उसके ऊपर निर्भर करता है आप किस प्रकार से सीखते हो। ओके, तो वंशानुक्रम विकास की आपको क्या प्रदान करता है, सीमा प्रदान करता है, और वातावरण उसी सीमा में रहकर, मतलब आपकी बुद्धि की सीमा में रहकर आपको विकास के अवसर प्रदान करता है। जैसे कि आपको कहा, कई बार आपने सुना भी होगा कि बच्चे को उसी प्रकार से सिखाओ जिस प्रकार से बच्चा सीखना चाहता है और जितना वो सीखना चाहता है। तो वो क्या कर रहा है, आपके वंशानुक्रम के विकास की सीमा आपके अंदर देखते हुए आपके वातावरण में उसी प्रकार की सीमा के आपको अवसर दिए जा रहे हैं। ओके, तो आपकी जो बुद्धि लाभदी होगी, आपका जो वंशानुक्रम से मिला होगा, आपको उसी के अनुसार बच्चे को सिखाना चाहिए और सीखने सिखाने की प्रक्रिया में आगे लेकर चलना चाहिए। इसलिए कहा जाता है विकास और वंशानुक्रम में क्या होगा, आपका क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा विकास में वंशानुक्रम यानी कि हेरिडिटी, वातावरण यानी कि इन्वायरमेंट, दोनों का मल्टीप्लिकेशन है, दोनों का गुणनफल है, ना कि योगफल। ओके, और लास्ट है आपका निश्चित एवं पूर्व कथनीय विकास का सिद्धांत। बहुत इंपॉर्टेंट सिद्धांत है, क्वेश्चन यहाँ से पूछ लिए जाते हैं। इसमें आपके दो प्रकार के सिद्धांत आते हैं। कौन कौन से दो प्रकार के सिद्धांत आते हैं? तो पहला आता है आपका मस्त कोदमुखी, तो या फिर आपका मस्त बोधमुखी भी कई बार लिखा जाता है। तो ध्यान रखिएगा, कुछ भी आ रहा हो लेकिन आपको इस चीज को ध्यान रखना है, वो मस्त कोदमुखी ज्यादातर आपको देखने को मिलता है। ओके, तो ये होता क्या है, तो ध्यान रखिएगा, इसमें आपका जो विकास होता है वो कैसा होता है, आपका टॉप टू बॉटम होता है, मतलब मस्तिष्क के पैर की तरफ का विकास होता है। तो डायरेक्टली आपसे अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि बच्चे का विकास टॉप टू बॉटम यानी कि ऊपर से लेकर नीचे की ओर किस अवस्था में होता है, तो ध्यान रखिएगा उसको किसमें कहा जाता है, आपका मस्तिष्क कोदमुखी, जिसका आपको इंग्लिश में क्या कहा जाता है, तो इंग्लिश में इसका बड़ा अजीब सा नाम है जो कि आपका सिफलोक्लोडिस भी कहा जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा, अगर आपका इंग्लिश में याद रखने की कोई जरूरत नहीं है, आप हिंदी में ही ध्यान रख लीजिएगा कि अगर आपसे पूछा जाए कि बच्चे का जो विकास होता है वो टॉप टू बॉटम होता है, यानी कि ऊपर से नीचे की ओर होता है, तो किसमें होगा आपका, मस्तिष्क कोदमुखी में होगा। फॉर एग्जाम्पल के रूप में पहले आपका सिर का विकास होगा 45%, धड़ का विकास होगा 35% और फिर लास्ट में आएगा आपका पैर का विकास 20%। ओके, और पैरों की उंगलियों का प्रयोग बच्चा सबसे बाद में सीखता है इसी के अंदर। ओके, इसी के अंदर दूसरा आ जाता है आपका निकट दूर, जिसे आप प्रॉक्सिमल डिस्टल भी कहते हो इंग्लिश में। ओके, इसमें क्या होता है, तो आपके हृदय यानी कि आपके दिल के नजदीक वालों अंगों का विकास पहले होगा तथा दूर वाले अंगों का विकास बाद में होगा। ये क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जा चुका है कि वह कौन सी अवस्था है जिसमें बच्चे के हृदय के पास की चीजों का विकास पहले होगा और हृदय के दूर की चीजों का विकास बाद में होगा। तो प्रॉक्सिमल डिस्टेंस के अंदर होता है, मतलब निकट दूर के अंदर होता है। इसमें क्या होता है, आपके जो दिल के पास आपकी पूरे के आसपास जो चीजें हैं, फॉर एग्जांपल दिल के पास क्या क्या है आपके छाती के इर्द गिर्द, यानी कि जो आपकी चेस्ट होती है उसके इर्द गिर्द सारा चीजें, फिर उसके बाद में आपका धड़ ऊपर की तरफ हो गया, पैर नीचे की तरफ हो गया, हाथ की उंगलियां सबसे लास्ट में हो गई। ओके, तो अगर आपसे पूछा जाए कि हाथों की उंगलियां या फिर हाथ और पैरों की उंगलियों का विकास किसके अंतर्गत आता है, तो आपके निकट दूर के अंतर्गत आता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। ओके, तो इसी के अंदर जो कि सबसे एंड में, क्योंकि हाथों की उंगलियां सबसे लास्ट में आती है, पैरों की उंगलियां सबसे लास्ट में आती है, लेकिन आपका मस्त कूदमुखी में क्या होता है, वो हाथ बीच में आ जाते हैं, पैर सबसे एंड में आते हैं। मानता हूं अगर आपसे पूछा जाए कि पैरों की उंगलियों का विकास बालक का सबसे बाद में किसमें होता है, तो मस्त कूदमुखी में होता है। और हाथ और पांव और उंगली, पांव की उंगलियां और हाथों की उंगलियों का विकास सबसे एंड में किसमें होता है, तो वो आपका विकास होता है निकट दूर में। ओके, दोनों पॉइंट को समझने की कोशिश कीजिएगा। तो ये था आज हमारा हमारा सेकंड टॉपिक जो कि क्या था, विकास का सिद्धांत। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। बाकी जो बचा हुआ है, चाहे कि आपके विकास की अवस्थाएं हो या फिर आपके व्यवहार का अध्ययन करना हो या फिर प्रभावित करने वाले कारक हो, वो आपको प्रभावित करने वाले कारक और स्टडी यानी कि आपके बिहेवियर को, आपके व्यवहार को समझने का, ये दोनों एक तरफ मैं करवा दूंगा। और विकास की जो अवस्थाएं हैं वो एक में करवाऊंगा, क्योंकि विकास की जो अवस्था है वो आपको मैं पूरे डिटेल में बताऊंगा, क्योंकि आपका यूपी टेट है, कहीं से भी कोई क्वेश्चन पूछा जा सकता है और साथ ही साथ में आपकी एनवीएस के लिए भी इंपॉर्टेंट है, तो वहां के लिए भी आपको देखने को वो इंपॉर्टेंट मिलेगी। ब्रीफ इंफॉर्मेशन दूंगा मैं आपको सारी चीज का, अच्छी तरीके से समझाते हुए चलेंगे। ओके, तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही है। अगर इसके रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, तो मैंने आपको बताया था कि हमने बोलो एप्लीकेशन के साथ टाई अप कर रखा है, वहां पर जाकर आप मुझसे वीडियो कॉल में कॉन्फ्रेंस कर सकते हो, वीडियो कॉल में बात कर सकते हो, या वीडियो के रिलेटेड या फिर अपने लाइफ में करियर के रिलेटेड कोई भी कुछ क्वेरी हो, पूछना हो, तो आप मुझे बोलो एप्लीकेशन पर फॉलो कर सकते हो। वहां जाकर मेरे प्रोफाइल लिंक पर आप मुझे फॉलो करके आप मुझसे वीडियो कॉल में कॉन्फ्रेंस कर सकते हो और मेरे साथ साथ कुछ अन्य आपके वहां पर एक्सपर्ट्स भी देखने को मिलते हैं, वहां पर उनसे भी जाकर हेल्थ की, ब्यूटी की या फिर किसी भी प्रकार के मोटिवेशनल वीडियोस के लिए, मोटिवेशनल आपको बढ़ाने के लिए उस प्रकार की चीज़ों का भी आप एक्सपर्ट से राय ले सकते हो। ओके, तो यही आज की वीडियो में बस इतना ही। तो दोस्तों अगर आपकी वीडियो आज को अच्छी लगी हो तो नीचे जाके इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि हमारे लिए जो मेन इंपॉर्टेंट आपकी बातें हैं वो आपका लाइक, शेयर और आपका कमेंट का ही होता है, क्योंकि बाकी चीज़ तो हम कुछ आपसे लेते नहीं है। ओके, तो हमारे लिए यही आपका मोटिवेशन है कि कितने बच्चे लाइक करते हैं, अच्छा लगता है, लाइक होता है तो ऐसा लगता है कि हाँ बच्चे हमारी क्या करते हैं कि वीडियोज़ को उन्हें अच्छा लगता है, जो मैं पढ़ा रहा हूँ उनको अच्छा लगता है। ओके, तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, अंदर आपके वीडियो के रिलेटेड कोई सुझाव हो तो। ओके, अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय जय भारत।